नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं UKSSC Cracker में। तो जैसे कि उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने जो सहायक अध्यापक एलटी का रिजल्ट घोषित किया था, ठीक है, तो फर्स्ट मेरिट लिस्ट तो जारी कर दी थी, लेकिन बहुत से अभ्यर्थियों के जो हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में गलत हो रहे हैं, ठीक है, जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो गलत हो रहे हैं। तो क्या चांस बन सकते हैं आप लोगों के सेकंड मेरिट लिस्ट में आने में, ये मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो आप लोगों ने सभी ने मेरिट लिस्ट देख ली होगी और बहुत से लोगों ने पूछा भी क्या हमारा चांस बन सकता है सेकंड मेरिट लिस्ट में, तो इसका जवाब रहेगा हाँ, आपका चांस बन सकता है। तो वो कैसे बनेगा वो भी मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो ये तो आप सभी लोगों ने देख ली होगी कि कितनी मेरिट हाई गई है, कितनी गई है, ये मैं इस पर डिस्कस नहीं करूँगा। अभी सीधे पॉइंट पर आता हूँ कि किस तरीके से जो है सेकंड मेरिट लिस्ट में चांस आने के मतलब चांसेस बन सकते हैं। तो आप देख सकते हैं शिक्षक भर्ती में अमान्य प्रमाण पत्रों की जांच कर कार्रवाई के निर्देश दिए गए हैं, ठीक है। तो ये एक लेटेस्ट न्यूज़ है और ग्यारह तारीख को आई है, ठीक है। तो ग्यारह तारीख शुक्रवार फरवरी के दिन, आज ही के दिन ये आई है न्यूज़। तो आप सभी को मैं अवगत करा देता हूँ कि क्या मामला है और किस तरीके से जो है जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रोसेस होती है उसमें कितने लोगों का जो है डॉक्यूमेंट्स रिजेक्ट हो रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से, ठीक है, प्रदेश में बेसिक के पदों में सहायक अध्यापकों की जो भर्ती चल रही है, ठीक है, तो शिक्षक निर्देशालय ने अमान्य प्रमाण पत्र, ठीक है, तो आप साफ साफ देख सकते हैं अमान्य प्रमाण पत्रों के आधार पर चयन प्रक्रिया में शामिल हुए उम्मीदवारों के प्रमाण पत्रों की जांच कर नियमानुसार कार्रवाई के निर्देश दिए गए हैं, ठीक है। तो इसमें काफ़ी बड़ी प्रोसेस रहती है और प्रदेश में चल रहे शिक्षकों की भर्ती में अमान्य प्रमाण पत्रों के आधार पर शिक्षकों का चयन प्रक्रिया में शामिल होने का मामला सामने आया और भर्ती भर्ती में शामिल हुए कुछ उम्मीदवार की ओर से शिकायत भी की गई थी, ठीक है। तो जनवरी में दो हज़ार बारह और अट्ठारह के बीच में कुछ उम्मीदवारों ने बीएड करा था, ठीक है। बीएड होने के बाद उन्हें बीएड हो गया था, होने के बावजूद कुछ अभ्यर्थियों ने द्वितीय वर्ष से डीएलएड भी करा, ठीक है। डीएलएड दर्शाते हुए केंद्र अध्यापक, ठीक है, परीक्षा में शामिल हो गए, मतलब उनका बीएड तो हो गया था और डीएलएड चल रहा था, ठीक है। डीएलएड का जो है द्वितीय वर्ष हो रहा था और मतलब क्वालिफाई नहीं हुए थे और द्वितीय वर्ष हो रहा था, उसी बीच फॉर्म आ गए थे और फॉर्म इनने फिलअप कर दिए थे। तो उससे क्या हुआ था इस तरीके से, ठीक है, इस तरह वर्ष दो हज़ार पंद्रह अठारह में बीएड अभ्यर्थियों ने खुद को डीएलएड दर्शाते हुए उत्तराखंड की जो मतलब इस फॉर्म भरा था, ठीक है, तो एलटी का फॉर्म भरने से ये प्रमाण पत्र प्राप्त कर लिया था, ठीक है। तो आप साफ साफ देख सकते हैं प्रमाण पत्र प्राप्त कर लिया था। अवैध तरीके से प्रमाण पत्र प्राप्त करने के ठीक है बावजूद इन अभ्यर्थियों को चयन प्रक्रिया में शामिल कर लिया गया, ठीक है। तो ये काफ़ी गलत तरीका है, जिससे क्या होगा कि इन लोगों को क्या है बाहर का रास्ता दिखा दिया जाएगा। विभागीय स्तर में कार्रवाई न होने के होने पर कुछ उम्मीदवारों की ओर से इस मामले को पिछले साल कोर्ट में भी ले ले जाया गया, ठीक है। तो कोर्ट में याचिका भी दायर की गई थी, तो जिनको पता होगा तो वो तो ठीक है, जिनको नहीं पता तो वो मैं आपको बता देता हूँ। मैंने पहले भी इस बात में डिस्कस करा था कि उनको कोर्ट में मतलब उन्होंने याचिका दायर की, ठीक है। निर्देशालय नौ दिसंबर 2021 को अभ्यर्थियों के आवेदन का, ठीक है, निपटारा कर, करते हुए आदेश दिए गए थे, ठीक है। तो वर्ष 2012 से 18 के बीच में केंद्र अध्यापक पात्र परीक्षा के आधार पर चयन प्रक्रिया में शामिल हुए ऐसे अभ्यर्थियों का चयन बीएड, ठीक है, बीएड वर्ष में जेट के अनुसार मतलब एज के हिसाब से आपका जो है सिलेक्शन होगा। तो जो निष्कर्ष निकल के आ रहा है कि जिसने डीएलएड जब फॉर्म आए थे, डीएलएड उसका फिल मतलब पूरा नहीं हुआ था और द्वितीय वर्ष चल रहा था, ठीक है, रिजल्ट नहीं आया था और ना ही मार्कशीट और ये आया था, तो उनने क्या कर दिया था, अप्लाई कर दिया था, ठीक है, फॉर्म फिल कर दिया था, तो उनको क्या कर दिया जाएगा, रिजेक्ट कर दिया जाएगा और बाहर का रास्ता दिखा दिया जाएगा, ठीक है। एक बात और, टीईटी प्रमाण पत्र, ठीक है, यहाँ पे लिखा है स्पष्ट उल्लेख पर फिर नहीं देखा, ठीक है, फिर भी नहीं देखा, ठीक है, टीईटी प्रमाण पत्र। तो अपर सचिव, ठीक है, जो बृजमोहन जी हैं, अपर सचिव बृजमोहन सिंह रावत, ठीक है, निर्देशक को लिखा गया है कि पत्र लिखा है 31 दिसंबर 2016 से, ठीक है, 28 जून 2018 के बीच दो अध्यापक पत्र परीक्षा आयोजित की गई थी, ठीक है। तो इसमें क्या हुआ था, बीएड प्रशिक्षित, ठीक है, जो भी योग्य अभ्यर्थी थे उनको शामिल नहीं किया गया था। तो उनका कहना है कि योग्य लोगों को शामिल नहीं किया गया था और परिषद, ठीक है, और और से कहा गया था कि प्रमाण पत्र प्रशिक्षित, ठीक है, योग्यता का स्पष्ट उल्लेख किया गया था। यही टीईटी प्रमाण पत्र में कहा गया है कि अहित संबंधी कोई जानकारी गलत मिलने पर प्रमाण पत्र निरस्त कर अभ्यर्थियों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी, ठीक है। तो आप लोग समझ सकते हैं कि किस तरीके से जो है आपका मतलब जो भी आप लोगों ने मतलब डीएलएड के बीच में ही अपने फॉर्म फिल कर दिया था, तो उन लोगों को क्या कर दिया जाएगा, बाहर का रास्ता दिखा दिया जाएगा और उनका सिलेक्शन होना इम्पॉसिबल है, ठीक है। तो ये है आपका लेटेस्ट अपडेट। तो जानकारी अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। ऐसे ही अपडेट मैं आपको जल्द से जल्द प्रोवाइड कराते रहूँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।